नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर लोकेंद्र बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे ब्रोंकोरिया के बारे में। ब्रोंकोरिया यानी कि कफ बनने की प्रवृत्ति, जिन मरीजों को बहुत ज़्यादा बलगम बनता है, जिन मरीजों को बहुत ज़्यादा कफ बनता है, तो ऐसे स्थिति में वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। और आजकल ठंड का सीज़न है और ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है, तो ऐसे मरीज जो अस्थमेटिक हैं या जिनको निमोनिया की शिकायत रहती है या जो हमारे ओल्ड सिटीजन्स हैं, यानी कि जिनकी उम्र 50 साल से ज़्यादा है या फिर जिनको बहुत लंबे समय से कोई लंग्स की बीमारी है या लंग कैंसर है या फिर उनको ट्यूबरकुलोसिस जैसी समस्या है, ब्रोंकाइटिस की समस्या है या ब्रोंकाइटिस की समस्या है, तो ऐसे मरीजों में उनको कफ बनने की जो प्रवृत्ति होती है बहुत ज़्यादा होती है, जिसे हम ब्रोंकोरिया कहते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो सबसे पहले हम समझते हैं ब्रोंकोरिया होता क्या है, ब्रोंकोरिया को हम कैसे डिफाइन करें, ब्रोंकोरिया कैसे हम इससे बच सकते हैं और ब्रोंकोरिया को कैसे हम दूर कर सकते हैं। तो ब्रोंकोरिया होता क्या है ये समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ब्रोंकोरिया जब होता है आपको, यानी कि जब बलगम बनने की प्रवृत्ति आपको होती है तो आपको काफ़ी सारी समस्याएं बढ़ जाती हैं। अब ब्रोंकोरिया को समझने के लिए दो चीज़ें आपको सबसे पहले समझनी होगी। हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है ये दो भागों में बटा होता है। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है, जो हमारे सांस नली की नलियां होती हैं, जो नाक से लेकर के फेफड़ों तक की जो हमारी नलियां हैं, उसे हम रेस्पिरेटरी सिस्टम बोलते हैं। अब ये रेस्पिरेटरी सिस्टम आगे चल के, यानी कि यहां से नाक से होते हुए गया, यहां से होते हुए ये गया और ये ट्रैकिया आ गया, ठीक है। ये ट्रैकिया से आगे जैसे ही नीचे की तरफ जाएगा तो दो भागों में डिवाइड हो जाता है, जिसे हम लेफ्ट कहते हैं, लेफ्ट, लेफ्ट ब्रोंकस या राइट ब्रोंकस, या लेफ्ट ब्रोंकियल ट्री या फिर राइट ब्रोंकियल ट्री। तो जब ये दोनों भागों में बट जाता है तो यहां पर जो राइट वाला लंग्स होता है इसमें इंफेक्शन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, ये इंफेक्शन के लिए ज्यादा प्रोन होता है, राइट। तो ये जो राइट वाला फेफड़ा है उसमें अगर ज़्यादा इन्फेक्शन होता है तो कई बार लोगों को निमोनिया की शिकायत होती है या फॉरेन बॉडीज इन्वेजन की कोई प्रॉब्लम होती है, तो राइट वाले लंग्स में ज़्यादा दिक्कत होती है, उसमें ज़्यादा होने की प्रॉब्लम्स होती है। यहाँ पर जो हमने दोनों ट्रीज को डिवाइड किया, यानी कि एक लेफ्ट को और एक राइट को, ये आगे चल के छोटी-छोटी कैपिलरीज बनाते हैं, छोटी-छोटी ट्री और बनाते हैं, जिन्हें हम आगे चल के ब्रोंकियल ट्री बोल देते हैं। तो ब्रोंकियल ट्री जब आपकी ब्रोंकस के अंदर बलगम जम जाता है, जिनको छाती में बहुत सारी समस्याएं होती हैं, उन पेशेंट्स के लिए एक मेडिसिन है हाइड्रेटिस्कैन। हाइड्रेटिस्कैन जो मेडिसिन है ये उन मरीजों के लिए सबसे ज्यादा बेस्ट होती है जिन मरीजों को पीला बलगम आता है।
जिसे हम नॉर्मल भाषा में कहते हैं कि उस मरीज का जुकाम पक चुका है। तो अगर उस मरीज को येलो थिक स्टिकी बलगम आ रहा है, उस पर, मरीज को, उस पेशेंट को ऐसी समस्या है, उस मरीज को छाती से गड़गड़ जैसी आवाज़ आती है, अस्थमेटिक पेशेंट है, उसको निमोनिया रहता है, सीवियर उसको आ, कोई लंग डिसीजेस है, ट्यूबरकुलोसिस है, लंग कैंसर जैसी समस्या है, तो ऐसे मरीजों में हाइड्रेटिस कैन मेडिसिन यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। दूसरा इसके साथ में हम यूज कर सकते हैं वाल्सम पेरू। वाल्सम पेरू भी बहुत अच्छी मेडिसिन है और वाल्सम पेरू के बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। हमारी ये जो छाती में जमी हुई बलगम है, गले में जमी हुई बलगम है, बार बार बलगम गिरना, इसे दूर करने के लिए तो वाल्सम पेरू क्यू मेडिसिन मदर टिंचर आपको लेना है और आपको हाइड्रेटिस कैन भी मदर टिंचर फॉर्म में आपको यानी क्यू लेना है और दोनों को मिक्स करके आप 20-20 बूंदें दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम को आप लें। आप देखेंगे कि 5 से 7 दिन में आपकी जो बीमारियां थी, जो आपकी कफ बनने की प्रवृत्ति थी, वो धीरे-धीरे आपकी समस्या ठीक हो जाएगी और आपकी जो प्रॉब्लम्स से आप जूझ रहे थे वो आपको रिलीफ मिलना उसमें स्टार्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day.